हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल your education guide में। फ्रेंड्स, रेलवे की तरफ से एक बहुत ही अच्छी अपडेट निकल कर आई है, जिसमें कि कहा गया है कि वेटिंग लिस्ट वालों को अब आसानी से सीट मिल जाया करेगी। भारतीय रेलवे ने वेटिंग लिस्ट वालों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी दी है। अब वेटिंग लिस्ट वालों को भी सीट मिल जाया करेगी। नए साल में वेटिंग टिकट वालों को जल्दी टिकट मिल सकेगी। जनवरी 2019 से चलती ट्रेन में ही कैंसिल टिकटों की जानकारी टीटीई को मिल जाएगी, जिसके बाद वो सीट वेटिंग लिस्ट वाले यात्रियों को दे दी जाएगी। इतना ही नहीं, इसके लिए ट्रेनों में टीटीई को हैंड हेल्ड टर्मिनल दिए जाएंगे, जिसके कारण जो खाली सीट होगी वो फ़ौरन ही वेटिंग टिकट वाले व्यक्ति को मिल जाएगी। इसमें वेटिंग लिस्ट वाले यात्रियों को सीट के लिए दो स्टेशनों तक इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। टीटीई की मजबूरी होगी कि वो पहले वेटिंग टिकट कंफर्म करे, इसके बाद भी सीट खाली रह जाती है तभी वो किसी दूसरे यात्री को सेटिंग करके सीट ऑफ़र करेगा। इस प्रोजेक्ट को दो चरणों में शुरू किया जाएगा। इसके साथ एक बड़ी संख्या में हैंड हेल्ड टर्मिनल उपलब्ध कराना मुश्किल है। पहले चरण में करीब 500 टीटीई को टर्मिनल दिए जाएंगे, वहीं दूसरे चरण में 8000 हैंड हेल्ड टर्मिनल बांटे जाएंगे और दोनों चरण पूरे होने के बाद शताब्दी, राजधानी और दुरंतों के साथ साथ सभी मेल और एक्सप्रेस ट्रेनों में भी टीटीई को टर्मिनल मिल जाएंगे। वहीं टिकटों की जांच में जहां 50 मिनट लगते थे, अब 20 मिनट लगाए जाएंगे। टर्मिनल में टिकटों की जांच में अब ज़्यादा समय नहीं लगेगा। हैंड हेल्ड टर्मिनल में टिकटों की संख्या 50 मिनट के बजाय अब 20 मिनट में ही हो सकेगी। टर्मिनल से टिकटों की जांच में अब ज़्यादा समय नहीं लगेगा। हैंड हेल्ड टर्मिनल से टिकटों की जांच 50 मिनट के बजाय अब 20 मिनट में ही पूरी हो सकेगी। लोगों को टीटीआई आने का देर तक इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। रेल मंत्रालय यात्रियों को बेहतर सुविधाएं देने और सिस्टम को पटरी पर लाने का पूरी तरह से प्रयास कर रहा है। हैंड हेल्ड टर्मिनल की प्लानिंग भी अब इसी का ही एक हिस्सा है। टर्मिनल अपडेट होने से कैंसिल टिकट के रिफ़ंड की प्रक्रिया भी अब जल्दी शुरू हो जाएगी। अभी कैंसिल के बाद रिफ़ंड के लिए टीटीई की रिपोर्ट लगती है, जिसमें ये लिखा होता है कि रिलेटेड व्यक्ति ने यात्रा नहीं की है। इससे टिकट कैंसिल के बाद रिफ़ंड जल्द ही आ सकेगा। मशीन आवंटन के दोनों चरण पूरे होने के बाद शताब्दी, राजधानी और दुरंतों के साथ साथ सभी मेल और एक्सप्रेस ट्रेनों में टीटीई को टर्मिनल मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये था आज का हमारा वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक कर दीजिए, शेयर करिए और अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.